नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग जानेंगे कि pipe ka weight और plate ka weight kaise nikale हैं, क्योंकि जब भी कोई मटेरियल एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करते हैं आप, तो उसका वेट मालूम होना चाहिए आपको। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को पूरा देखिए। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक करिए और शेयर करिए और सब्सक्राइब कीजिए। pipe का वज़न निकालने के लिए आपको pipe का लेंथ, pipe का डाया कितना है, आउटर डाया ओडी और उसका थिकनेस, ये तीन चीज़ आपको मालूम होनी चाहिए। और आइए हम लोग निकालते हैं pipe का साइज कितना था। pipe का ओडी सिक्सटी एम एम, तो ओडी माइनस थिकनेस कोस्ट में, कोस्ट तो OD minus thickness cost into thickness into, देखिए एम एम को मीटर में बदलने के लिए दाहिने से तीन अंक के बाद दशमलव लगाएं। पॉइंट जीरो लेंथ इसका fifty seven into point zero two four double six, आपका वजन निकल के आ गया, देख सकते हैं 521 ग्राम यानी हाफ के जी। ये जो कैलकुलेट हुआ है इससे थोड़ा सा कमती है, pipe में थोड़ा जंग है इसलिए। इसी तरह आप किसी भी pipe का लंबा कितना भी हो, आप आसानी से ये फार्मूले से आप निकाल सकते हैं। कोस्ट में OD minus thickness into thickness into length into point zero two four double six, आप इसे निकाल सकते हैं। तो आइए plate का वज़न निकालने के लिए प्लेट का लंबाई और चौड़ाई और मोटाई, ये तीनों चीज़ आपको मालूम होना चाहिए, तभी आप जाके प्लेट का कितना भी मोटा हो लंबा हो आप आसानी से निकाल सकते। तो आइए हम लोग निकालते हैं प्लेट का वज़न। प्लेट का लंबाई कितना था, 96, तो ninety six point zero ninety six into चौड़ाई कितना था? सेवेंटी एम एम, तो point zero seven zero into thickness कितना था? ट्वेल्व एम एम, तो थिकनेस जितना रहेगा उतना ही लिखना है, बारह एम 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 में ही लिखना है। तो one two twelve M M thickness हो गया इंटू फैक्टर, फैक्टर कितना है आपको मैं बता रहा हूँ, seven point seven point eight five बराबर आपका वजन निकल के आ गया छः सौ तैंतीस ग्राम। आपका वजन कितना आ गया? छः सौ तैंतीस ग्राम वजन निकल के आ गया। तो इसी तरह आप किसी भी प्लेट का वजन ये फार्मूले से निकाल सकते हैं।
उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो देखने के बाद आपको दूसरा वीडियो देखने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। ये जो फार्मूला है आप इसको नोट कर सकते हैं या याद कर सकते हैं। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें और शेयर करें। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।